यात्रा के दौरान पानी पीते रहिए और धीमे धीमे गति से चलते रहिए। दोस्तों बोलते हैं ना, सफ़र खूबसूरत है मंजिल से भी ज़्यादा। ये मेरा दोस्त। अब चढ़ाई लगभग सीधी हो चुकी है और यहाँ पे चलने में भी बहुत ताकत लगानी पड़ रही है। अब फिर से यहाँ पे चल पड़ेगी। हम भैरव बाबा के मंदिर के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं। आदि शंकराचार्य जी का बड़ा सा स्टैचू है वहाँ पे, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ।
रचितलिंगम।
Kedarnath series के तीसरे ब्लॉग में आपका स्वागत है। पहले ब्लॉग में हम मुंबई से हरिद्वार, दूसरे ब्लॉग में हरिद्वार से गौरीकुंड और गौरीकुंड में हमने इस होटल में स्टे किया था। आज की इस जर्नी में हम गौरीकुंड से पैदल केदारनाथ जाने वाले हैं और केदारनाथ के आजू बाजू का परिसर आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करने वाले। सबसे पहले तो हमने यहाँ पे गौरीकुंड में हमारा सामान नॉकरूम में रख दिया था, जो यहाँ पे लॉकर्स अवेलेबल थे। उसके बाद यहाँ पे हमने पैदल जर्नी को यहाँ पे स्टार्ट कर दिया है। पैदल जर्नी स्टार्ट करने के बाद कुछ देर आप आगे चल के जाते हो तो वहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन अवेलेबल है, जैसे कि आप घोड़े खच्चर लेकर भी आगे की जर्नी कंटिन्यू कर सकते हैं। थोड़ा सा हम चलने के बाद हमारे सामने यहाँ पे एक घोड़े खच्चर का प्रीपेड काउंटर यहाँ पे आ जाता है, जहाँ से चाहे तो आप घोड़े खच्चर भी ले सकते हो या फिर यहाँ पे आपको आजू बाजू में बहुत सारे पिट्टू वाले भी मिल जाएंगे। तो आप इन दोनों में से ऑप्शन भी यहाँ पे चॉइस कर सकते हो। हमने तो पैदल जाना यहाँ पे प्रीफर समझा और यहाँ पे हमारी जर्नी को हमने स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे हमारी केदारनाथ की जर्नी। इस जर्नी में हमारे साथ बहुत सारे लोग यहाँ पे चल के जा रहे थे। हमें अलग अलग जगह के, अलग अलग राष्ट्र के लोग यहाँ पे देखने को मिले जो हमारे साथ यहाँ पे चल के जा रहे थे। तो चलिए मेरे साथ भी आप इस जर्नी को यहाँ पे एंजॉय कीजिए।
दोस्तों ये जो बोर्ड आपको रास्ते में दिखेगा ना, इनके ऊपर भरोसा बिल्कुल भी मत रखना, क्योंकि ये जो बोर्ड है, जो आपदा आई थी 2013 में, जो प्रलय आया था, उसके पहले के बोर्ड है, तो उस हिसाब से आपको लगेगा 14 किलोमीटर है, एक्चुअल उससे ज़्यादा चढ़ाई आपको चढ़नी है।
थोड़ा सा चलने के बाद मुझे मेरी एक गलती का एहसास हुआ। ये गलती आप बिल्कुल भी मत कीजिए। अगर आप चल के जाना चाहते हो तो यहाँ पे आपके साथ भारी भरकम सामान मत लीजिए, हो सके तो ओनली एक ही बैग लीजिए। मैंने यहाँ पे दो दो बैग लिए थे, तो यहाँ पे मुझे थोड़ी सी चलने में भी दिक्कत हो रही थी, तो आप अवॉइड कीजिए। आप लॉकर रूम में आपका सामान छोड़ के आगे की जर्नी कर सकते हैं। इस जर्नी में बहुत सी चीज़ें मुझे सीखने को मिली, देखने को मिली। बहुत से बुजुर्ग लोग जिनका उम्र लगभग 70-80 साल था, वो चल के जा रहे थे। वहीं पे कुछ नौजवान घोड़े खच्चरों का सहारा लेके जा रहे थे। दोस्तों, अगर आपको सच में भगवान को पाना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप चल के जाइए। अगर आपको पॉसिबल नहीं है तभी आप घोड़े खच्चरों का यूज कीजिए।
ये गवर्नमेंट ने सच लिखा है, यात्रा के दौरान पानी पीते रहिए और धीमे धीमे गति से चलते रहिए। धीमे धीमे गति से चलोगे तो आराम से पहुंच जाओगे। वैसे तो मुझे तो ये जो घोड़े खच्चर है ना, उसी में ज़्यादा धोखा लगता है। अगर आप देखोगे इनकी फिसलन, अगर इससे कोई गिर गया तो खैर नहीं। चलिए, वो घोड़े खच्चर से जा रहे हैं, हम चलते चलते जाएंगे, आराम आराम से बैठते बैठते निकलते जाएंगे।
रास्ते में हमें नेचर के कुछ ऐसे दृश्य देखने को मिले जिनको देखने के बाद मन पूरी तरह से प्रसन्न हो गया, जो नज़ारे आज से पहले हमने कभी नहीं देखे थे। अगर ये सारी चीज़ें आपको देखनी होगी तो आपको पहाड़ों में आना होगा।
दोस्तों बोलते हैं ना, सफ़र खूबसूरत है मंजिल से भी ज़्यादा, ये बात सच है। अभी लगभग 5-6 किलोमीटर चले और इस जगह पे हम यहाँ पे थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए रुके। सुकून है भाई साहब। यहाँ पे मैगी ऑर्डर की है, अब मैगी खाएंगे। हमारे काका ने बोला था कि चलिए थोड़ा सा रेस्ट कर लेते, तो हम रुके थे। बाकी यहाँ पे मैगी भी आ गई। इस अंकल जी की यहाँ पे दुकान पे हम रुके और इस लोकेशन का नाम शायद से है मीठा पानी। मैं आपको मैप का लोकेशन साइड में यहाँ पे दिखाई दूंगा कि एग्जैक्ट हम कहाँ पे है। गौरीकुंड पीछे के नीचे के साइड में दिख जाएगा, ऊपर में केदारनाथ दिख जाएगा। तो लगभग आधा रास्ता अभी तक नहीं हुआ है हमारा, लगभग 5-6 किलोमीटर तो अभी चल चुके हैं।
ये देखो पूरी तरह से हट्टा कट्टा इंसान है, खुद भी तकलीफ ले रहा है, किसी और को भी तकलीफ देता जा रहा है।
अब हम जिस लोकेशन पे पहुँचे उस लोकेशन को भीमबली बोला जाता है। अगर मैं यहाँ से आपको केदारनाथ की दूरी दिखाऊंगा तो यहाँ पे आपको बहुत सारे बोर्ड यहाँ पे दिखाई देते हैं, बट मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला है कि इस लोकेशन को यहाँ पे इग्नोर कीजिए, मतलब उस बोर्ड को इग्नोर कीजिए। यहाँ से अगर मैं आपको केदारनाथ का लोकेशन बताऊंगा तो साइड में मैं आपको मैप दिखाई दूंगा। मैप के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो लगभग हम आधा रास्ता कवर कर चुके हैं। इस बोर्ड पे अगर मैं फोकस करूंगा तो यहाँ पे लिखा गया है भीमबली। भगवान केदारनाथ जी के मंदिर का निर्माण भीमसेन जी ने किया था। इनके दर्शन मात्र से ही पुण्य प्राप्त होता है। यहाँ पे हमने दर्शन लिए और आगे की जर्नी हमारी स्टार्ट रखी। अगर आपने अभी तक घोड़े खच्चर नहीं लिए और अभी यहाँ से आगे अगर आपको चला नहीं जा रहा है तो यहाँ पे भी आपको ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पे भी घोड़े खच्चर का काउंटर होता है। यहाँ पे प्रीपेड काउंटर से आप चाहे तो यहाँ से भी घोड़े खच्चर यहाँ पे आगे केदारनाथ जी की जर्नी के लिए यहाँ पे बुक कर सकते हो। वैसे दोस्तों यहाँ से अगर आप बुक नहीं करोगे और आगे अगर आपको रास्ते में कहीं पे दिक्कत आ जाती है तो आगे कहीं पे भी आपको घोड़े खच्चर का काउंटर देखने को नहीं मिलेगा। घोड़े वाले तो बहुत सारे आपको मिलेंगे जो आपको उनकी मर्जी के हिसाब से आगे रेट यहाँ पे बताएंगे। बाकी रास्ते में बहुत सारे वाटरफॉल, साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारे पहाड़ों के नज़ारे आपको देखने को मिलते हैं। तो मेरे साथ इन सारे सीनिक व्यू को आप भी एंजॉय कीजिए। ऐसी पहाड़ों के बीच से बहती हुई नदियाँ अगर आपको देखनी है तो आपको सच में पहाड़ों में आना है या फिर आप केदारनाथ भी यहाँ पे आ सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पानी कैसे चट्टानों को चीरता हुआ यहाँ से जा रहा है। अगर मैं आपको बताऊँ तो केदारनाथ में जो आपदा आई थी 2013 में, तो उसी वक्त यहाँ से ये बहुत सारा पानी आया था और यहाँ पे जो बसे हुए छोटे छोटे कस्बे और छोटे छोटे गांव थे वो पूरी तरह से यहाँ पे पूरी तरह से बर्बाद हो गए थे।
ये मेरा दोस्त।
नेचर के अद्भुत रूपों को देखने के बाद शरीर में आई हुई थकान थोड़ी सी कम हो जाती है और थोड़ा सा सुकून महसूस होता है। उसके बाद यहाँ पे कुछ देर रुकने के बाद हम हमारे आगे की जर्नी यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। चलते चलते थकने के बाद बॉडी को थोड़ा सा रेस्ट भी ज़रूरी है। इसके लिए हम बीच बीच में ऐसी कुछ दुकानें यहाँ पे आती थी, उन दुकानों पे बैठते थे, थोड़ा बहुत पानी पीते थे, चाय पीते थे, कोल्ड ड्रिंक्स पीते थे। उसके बाद हम फिर से हमारी जर्नी स्टार्ट करते थे।
अब चढ़ाई लगभग सीधी हो चुकी है और यहाँ पे चलने में भी बहुत ताकत लगानी पड़ रही है। ऊपर से आने वाले एकदम स्पीड में आ रहे, फिर जाने वालों की क्या बताओ हालत है।
केदारनाथ के रास्ते की कहानी या जितनी बताई उतनी कम ही है। अचानक से कभी भी मौसम यहाँ पे चेंज होता रहता है, कभी बारिश होती है, कभी कोहरा आता है, कभी अचानक से थोड़ा सा ठंड यहाँ पे महसूस होता है। फाइनली ऐसे करते करते लगभग 12 घंटे हमें लगे यहाँ पे ऊपर केदारनाथ आने के बाद। हमने हमारा सामान पूरी तरह से टेंट में रख दिया था जो हमारे पहले से यहाँ पे प्री बुक थे। उसके बाद हम चले गए मंदिर में दर्शन लेने के लिए। यहाँ पे हम मंदिर में पहुँच गए और यहाँ से हम ले गए केदारनाथ बाबा के दर्शन। मंदिर परिसर में आने के बाद पूरी तरह से हम एनर्जेटिक हो गए थे और पूरी तरह से थकान दूर हो गई थी। जाके रात में हमने फिर से यहाँ पे रेस्ट कर लिया और सुबह उठ के फिर से हम मंदिर की तरफ चल पड़े। जाते ही रास्ते में यहाँ पे हेलीपैड हमने देखने को मिला, जहाँ पे हेलीकॉप्टर से लोग यहाँ पे आते जाते। अगर आप मुझे पूछोगे कि सबसे बेस्ट वे कौन सा है तो मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको शरीर को कुछ भी दर्द नहीं देना है तो आप यहाँ पे हेलीकॉप्टर से आ सकते हैं। बट हेलीकॉप्टर से आओगे तो ये नेचर का जो हमने एक्सपीरियंस लिया, ये एक्सपीरियंस आप हेलीकॉप्टर से बिल्कुल भी नहीं ले सकते। तो यहाँ पे अगर आपको रास्ते में कुछ कठिनाइयाँ होती है बट उसी तरह से वो रास्ता भी उतना ही खूबसूरत होता है। तो फिर से हम जा रहे हैं मंदिर की ओर। वैसे यहाँ पे मेडिकल्स और ATMs available है, बट दोस्तों यहाँ पे हम जब आए थे तब ये ATM पूरी तरह से बंद था, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा साथ में आप कैश कैरी कीजिए। हम मंदिर परिसर में आए, यहाँ पे हमने कुछ फुटेज कलेक्ट किया। उसके बाद हम यहाँ पे मंदिर के आजू बाजू की सारी जगह अब आप लोगों के साथ एक्सप्लोर करने वाले।
वैसे यहाँ पे आप देख सकते हो मंदिर के आजू बाजू में बहुत सारे श्रद्धालु यहाँ पे दर्शन लेने के लिए आए। यहाँ पे आपके लिए छोटा सा फुटेज मैं यहाँ पे कलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको वादा करता हूँ, आप लोग अगर हमारे साथ अच्छे से जुड़ते जाओगे तो मैं आप लोगों के लिए 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन इस चैनल पे लेकर आऊँगा। सामने से आप देख सकते हो मंदिर के सामने बहुत सारे श्रद्धालु यहाँ पे खड़े हो गए, बहुत सारी भीड़ यहाँ पे है और यहाँ पे साइड से जो बैरिकेड से वहाँ से लोग यहाँ पे लाइन में लगे। रात को ही हमने यहाँ पे मंदिर के अंदर जाके दर्शन लिए थे, तो अब यहाँ पे हम लाइन में नहीं लगेंगे। मंदिर के आजू बाजू का परिसर हम पूरी तरह से एक्सप्लोर करेंगे और उसके बाद मैं आप लोगों को टोटली यहाँ पे आजू बाजू की जगहों के बारे में नॉलेज दूंगा। तो चलिए बने रहे इस वीडियो में। अब हम आए मंदिर के पीछे के साइड में। यहाँ पे आपको एक विशालकाय भीमशिला दिख रही होगी। ये जो चट्टान है इसे भीमशिला के नाम से जाना जाता है। 2013 में जो प्रलय आया था, इस प्रलय में इस मंदिर को इसी चट्टान ने बचाया था। ये भीमशिला बहकर ही उस प्रलय में आई थी और मंदिर के बीच आके खड़ी हो गई। इसने इस मंदिर का प्रोटेक्शन उस प्रलय में किया था। आजू बाजू का पूरा परिसर यहाँ पे तहस नहस हो गया था, बट यहाँ पे एक मंदिर को एक खरोच भी नहीं आई। ये भीमशिला के दर्शन भी हम लोगों ने लिए। मंदिर के पीछे के साइड यहाँ पे आने के बाद आपको एक कुंड दिखाई देता है। मंदिर पे शिवलिंग के ऊपर जो जल चढ़ाया जाता है वो जल यहाँ पे एक कुंड में जमा होता है। यहाँ से जल आप बोतल में भर के यहाँ पे आपको घर लेकर जाना है तो आप घर लेकर जा सकते हैं। इसमें से थोड़ा सा जल हमने भी बोतल में भरा।
अब हम जा रहे हैं भैरव बाबा मंदिर की ओर। केदारनाथ मंदिर के बाजू से ये गली यहाँ पे भैरव बाबा मंदिर की ओर जाती है। कहा ऐसे जाता है कि जब तक आप भैरव बाबा के दर्शन नहीं लेते तब तक आपकी केदारनाथ की यात्रा संपन्न नहीं होती। यहाँ पे आपको इस ब्रिज को क्रॉस करके आगे जाना पड़ता है। इसके बारे में एक दंत कथा भी प्रसिद्ध है। बोला जाता है कि भैरव बाबा जब 6 महीने कपाट बंद होते तो हमारे केदारनाथ मंदिर के रक्षण करते। तो चलिए हम चलते हैं इस ब्रिज को क्रॉस करके ऊपर यहाँ पे पहाड़ी की ओर भैरव बाबा के दर्शन लेने के लिए।
नीचे की साइड यहाँ पे केदारनाथ मंदिर है, लगभग इतनी चढ़ाई चढ़ के आई है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर की साइड में लोग अभी भी जा रहे हैं। हमने थोड़ा सा यहाँ पे विश्रांति लेने के लिए रुके, अब फिर से यहाँ पे चल पड़ेंगे। हम भैरव बाबा के मंदिर के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं। रास्ता बहुत कठिन है, कठिन मतलब कठिन इतना भी नहीं बोल सकते, सीधा रास्ता है, खड़ी चढ़ाई है, इसलिए थोड़ी सी तकलीफ हो रही है।
फाइनली हम भैरव बाबा मंदिर के पास पहुंच गए। यहाँ से हम भैरव बाबा के दर्शन लेंगे। यहाँ से मंदिर आपको स्पष्ट दिखाई देता है। इसके बाद हम जाएंगे मंदिर के पीछे जो आदि शंकराचार्य जी की यहाँ पे एक समाधि प्रतिमा है, उसका दर्शन लेने। तो चलिए मेरे साथ सबसे पहले आप भैरव बाबा के दर्शन लीजिए। यहाँ से आप देख सकते हो, अगर मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाऊंगा तो मंदिर भी आपको दिख जाएगा और मंदिर के पीछे आपको ए वाला सर्कल दिख जाएगा। इसी में हमें यहाँ पे आदि शंकराचार्य जी का टैचू दिखता है।
पीछे के साइड मंदिर है, सामने हम जा रहे हैं। आदि शंकराचार्य जी का बड़ा सा स्टैचू है वहाँ पे, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ।
ब्रह्मा मुरारी सुरार्चितलिंगम निर्मल भासित शोभितल। कितने आदमियों को ले
आदि शंकराचार्य जी का दर्शन लेने के बाद हम मंदिर से कुछ दूर यहाँ पे एक कुंड है, यहाँ पे पहुंचे। यहाँ पे भोलेनाथ का आवाज लेने से जमीन से जो पानी है उसके अंदर बुलबुले निकल के आते हैं।
हर हर महादेव। उठ गए। कम उठे, कम उठे,
देखो।
जोर चिल्लाओ। उठे उठे उठे,
भोले भोले शंभो।
बैठ के उठाने पड़ेंगे भैया को क्या फिर उठाते।
लगभग मंदिर के आजू बाजू के सारे परिसर को हमने एक्सप्लोर कर लिया। अब यहाँ से हम हमारी रिटर्न जर्नी स्टार्ट करने वाले। यहाँ से हम फिर से गौरीकुंड जाने वाले। गौरीकुंड जाने के बाद हम यहाँ पे बद्रीनाथ जाने वाले। बद्रीनाथ से वापस हम ऋषिकेश जाने वाले। ऋषिकेश में हम बंजी जंपिंग, साथ ही साथ यहाँ पे रिवर राफ्टिंग करने वाले। वो ब्लॉग भी बहुत जल्द हमारे चैनल पे उपलब्ध हो गए, तो ब्लॉग देखने के लिए आपको क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और आगे आने वाले बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर टैप करना है। तब तक के लिए इतना ही। बोलो हर हर महादेव।